फिर इसके Mid credit scene में एक महिला जिसका नाम कलिया है, स्ट्रेंज के पास आकर उससे कहती है, तुम्हारे सपन यात्रा करने से ब्रह्मांडों में बहुत ज़्यादा घुसपैठ हुई है और हमको उसे मिलकर ठीक करना पड़ेगा। इतना कहते ही वो डार्क डायमेंशन के पोर्टल खोल देती है। स्ट्रेंज उसकी बात सुनकर अपनी तीसरी आंख खोलता है। उसने उस पर काबू पा लिया था और कलिया के साथ डार्क डायमेंशन में चला जाता है। असल में कलिया कोई और नहीं, बल्कि भविष्य में स्ट्रेंज की पत्नी और सॉर्सर सुप्रीम बनेगी। फिर ये दोनों मिलकर मल्टीवर्स को बचाएंगे। इसके बाद इसके END credit scene में जैसे ही स्ट्रेंज डार्क डायमेंशन में चला जाता है, वैसे ही पिज्जा बेचने वाले पर स्ट्रेंज का जादू खत्म हो जाता है और वो अपने आप को मारना बंद कर देता है। इस पर एमसीयू फ्रेंड्स ये सोच बैठे हैं कि डार्क डायमेंशन में जाने की वजह से स्ट्रेंज मारा गया, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। उसने अपना ये मंत्र उस पर कुछ ही दिनों के लिए फूका था और ये कहानी यहीं खत्म हो जाती है।
आशा करता हूँ कि आप सभी को ये एक्सप्लेनेशन पसंद आई होगी। और भी मूवी के एक्सप्लेनेशन सुनने के लिए आप हमारे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।